हे प्रभु मैं इस योग नहीं हूँ कि आप मेरे यहां आएं किन्तु एक ही शप्त कहें दीजिये और मेरा नौकर चंगा हो जाएगा क्रिस्त में मेरे प्रिय भाईयों और बहनों आज के व्यापारिक जगत में हर कोई एक ब्राइंड ढूंता है या नाम ढूंता है अगर किसी चीज का एक बार नाम बन जाए तो वह आँख बन करके भी बिग जाती है और व्यापारिक जगत में लोगों को बहुत मुनाफ़ा होता है लेकिन जब किसी कमपनी का कोई नाम बन जाता है तो दूसरे जो लोग है उस कमपनी के समान अपने जो भी चीजे हैं उनको बनाने का प्रयास करते हैं उनके समान नहीं बना सकते लेकिन ऐसा करने पर वह भी बहुत मुनाफ़ा अपने प्यापार में पाते हैं अगर इस बात की तुलना हम आध्यात्मिक जीवन के साथ करेंगे तो हम भी काफी मुनाफ़े का जीवन जी सकते हैं हमारे लिए केवल एक ही योगिता प्रभु चाहता है कि हम उसके समान बनें योहन का सू समाचार अध्या 14 पत्संक्या 9 में प्रभु का वचन कहता है जिसने मुझे देखा है उसने पिता को देखा है प्रभु येशू अपने वेक्तित्व की तुलना अपने पिता के साथ करते हैं हुबहु उनसे मिलता हुआ वेक्तित्व इसलिए ओफिलिप से कहते हैं फिलिप अगर तुमने मुझे देखा है तो सचमूच में पिता को भी देखा है हम मेरे प्रियभाई बेनो प्रभु द्वारा एक उचित जीवन जीने के लिए बुलाये गए हैं हम सबों को भी प्रभु ने उनके समान बनने के लिए बुलाया है मत्ति कसू समाचर दे 5 पसंग 48 में प्रभु का बचन कहता है पूर्ण बनो जैसा तुम्हारा स्वर्ग्य पिता पूर्ण है और अगर हम इस पूर्णता की ओर बढ़ने लगेंगे तो हम भी हमारी जीवन में काफी साम्रधी और आशिष पाएंगे आज प्रभु एशु उस वेक्ती की प्रशान्सा करते हैं वे कहते हैं कि इस्राइल में भी मैंने आज तक इतना विश्वास नहीं देखा यही उसकी तारीफ में प्रभु कहते हैं और आज के जो शुरुआत का जो बाइबल का वाक्यह मैंने बताया वो हर रोज या हर समय जब भी हम इसा बलिदान में भाग लेते हैं, कहते हैं, हे प्रभु मैं इस योग नहीं हूँ, कि आप मेरे घर आएं, केवल एक ही शब्द कह दीजिए और मेरी आत्मा चंगी हो जाएगी। कि हम इन शब्द्दों को बार बार दहराते हैं, क्या हम इन शब्दों की गहराई को समझते हैं। जो हम बोलते हैं क्या हम उसके समान आचरन करते हैं क्योंकि अगर हम इस वचन पर विश्वास करते हुए उसको अपने आचरन में ढालेंगे तो हमारे जीवन में साम्रिधी की कोई सीमा नहीं रहेगी क्योंकि प्रभू इस तरीके से आशिष की भरमार हमारे जीवन में करेंगे कि हमारा जीवन सुखमय और आनन्मय हो जाएगा और इतना ही नहीं जब हम ऐसा कर पाएंगे तो कई सारे लोगों को हम एशुकी और आकर्शित भी कर पाएंगे यही हमारे जीवन का लक्ष है यही प्रभू हम सबों से चाहता है जैसे प्रभू ने संसार में आकर लोगों को पिता के बारे में इश्वर के राज्य के बारे में बताया और कृपाओं से आशिषों से बरा हमें भी प्रभु वही कृपा और आशीज देना चाहता है ताकि हम इन सबों को इस्तमाल करके अपने जीवन में प्रभु के राज्य को स्थापित करने में अपना योगदान दे क्या हम इस सब के लिए तैयार हैं अगर हैं तो हमें भी हुबु हुँ हमारे जीवन इश्वर की जीवन के समान बनाना जरूरी है और जब हम ऐसा करने लगें इसका मतलब यह होगा कि हम विश्वास की गेहराई में जा रहेए विश्वास को गेहराई से समझ रहे हैं और इशु को अपना प्रभू और मुक्तिदाता घोशित करते हुए उसके बताय हुए रहा पर चल रहे हैं। और प्रभू ने जैसा अंतिम बंक्तियों में कहा कि तुमने जैसा विश्वास किया वैसा ही तुमारे साथ हो जाए। जब हम भी प्रभू की सामान बनने लगेंगे हम भी जो विश्वास करेंगे उसी के समान प्रभू हमारे जरिये कारी करेंगा। तो आईए प्रभू से हम इस कृपा के लिए आशिश मांगे और विशेश कर इस समय हमारे देश में शान्ति के लिए प्राथना करें। जो प्रेम का भाव इस समय संसार से दूर होता जा रहा है, मनुश्यों से लुप्त होता जा रहा है, वो अभी पूर्ण रूप से वो लोग प्राप्त करें, विशेशकर मनिपूर में हो रही हिंसा के लिए भी हम प्राथना करते हैं, कि प्रभू उस हिंसा को विराम दे कर वह बारम बारत धन्यवाद देकर उस मुक्ति को प्राप्त करें जो प्रभु हमें देना चाहता है आईए इस क्रिपा के लिए हम प्राथना करें आमें